revisioneverything में एक बार फिर से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, इसके पहले अकबर से रिलेटेड हमने बहुत सारे पॉइंट्स देखे थे। उसके अलावा अकबर के नवरत्नों के बारे में भी हमने पढ़ा था। तो आज हम अकबर के वित्तीय एवं प्रशासनिक व्यवस्थाओं को देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं मुद्रा प्रणाली। अकबर ने राम सीता प्रकार का सिक्का चलाया था। तो आपसे पूछा जाए कि राम सीता प्रकार का सिक्का किसने चलवाया था, तो वो अकबर ने चलवाया था। लेकिन अगर वहीं आपसे पूछ लिया जाए कि राजा रानी प्रकार का सिक्का किसने चलवाया, तो वो चंद्रगुप्त प्रथम ने चलवाया था। वो राजा रानी का सिक्का था, लेकिन ये राम सीता का सिक्का है। इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। वो राजा रानी का था, ये राम सीता का सिक्का है। अकबर ने रुपया तथा दाम सिक्कों को भी जारी रखा। ये रुपया और दाम वही है जो शेरशाह सूरी ने चलाया था। इसके अलावा अकबर ने इलाही सिक्का और जलाली सिक्का भी चलाया। देखिए, जो इलाही सिक्का था वो वृत्ताकार था, यानी कि गोल, जैसे कि आज के टाइम पे एक दो रुपए होते हैं गोल गोल, वैसे ही इलाही सिक्का था। लेकिन जो जलाली सिक्का था वो आयताकार था। इसीलिए जो वृत्ताकार सिक्का होता है वो आराम से पर्स में आ जाते हैं ना। लेकिन और जो वृत्ताकार सिक्का था वो सक्सेस हो गया, लेकिन जो जलाली सिक्का था वो सक्सेस नहीं हो पाया, बाद में उसको बंद कर दिया गया, ठीक है। लेकिन फिर भी इलाही सिक्का और जलाली सिक्का आप याद रखिएगा कि इलाही सिक्का और जलाली सिक्का किसने चलाया, तो अकबर ने चलाया। अब यहाँ पे रुपया और दाम का हम रेशियो देख लेते हैं। देखिए, एक रुपया बराबर चालीस दाम था, ये अकबर का। जो अकबर ने रुपया और दाम चलाया उसमें एक रुपया बराबर चालीस दाम थे, यानी कि आपके पास अगर चालीस तांबे का सिक्का यानी चालीस दाम है तो वो एक रुपये के बराबर होगा। वहीं पे अगर हम शेरशाह सूरी की बात करें तो उसका एक रुपया बराबर चौंसठ दाम हुआ करता था, यानी अगर आपके पास चौंसठ दाम है तो वो एक रुपये के बराबर होगा। ये रेशियो आप याद रखिएगा कि अकबर के रुपया और दाम का रेशियो एक रेशियो चालीस था, जबकि शेरशाह के जो रुपए और दाम का रेशियो था वो एक अनुपाते चौंसठ था। इसको आप लोग अच्छे से याद रखिएगा और अनुपात में कंफ्यूज मत होइएगा, दो तीन बार चार बार जब तक याद ना हो तब तक ये रेशियो याद कीजिएगा, नहीं तो एग्जाम में जाने के बाद आप चालीस और चौंसठ में कंफ्यूज हो जाएँगे, है ना। तो इसको आप लोग अच्छे से याद रखिएगा कि अकबर वाला चालीस दाम था, एक अनुपाते चालीस अकबर वाले सिक्के का था, ठीक है। फिर उसके बाद है भू राजस्व व्यवस्था।
पहली है जाप्ती व्यवस्था, भूमि के आकार पर टैक्स, यानी कि आपके पास जितनी भूमि होगी उसी के आधार पर आपसे टैक्स लिया जाएगा। लेकिन देखा जाए तो ये पूरी तरीके से सक्सेस नहीं हुआ, क्योंकि मान लीजिए आपके पास एक बीघा उपजाऊ भूमि है तो उसमें फसल अच्छी होगी, आप अच्छे से टैक्स दे सकते हैं। लेकिन अगर किसी के पास एक बीघा बंजर भूमि हुई तो उस पर खेती नहीं होगी, वो टैक्स नहीं दे पाएगा। इसीलिए जो जाप्ती व्यवस्था थी वो सक्सेस नहीं कर पाई, उसको बाद में बंद कर दिया गया, ठीक है। फिर उसके बाद है कनकूत प्रणाली, उपज के आधार पर कर, यानी कि खेत में जितना उपज होगा उन्हीं के, उसी के आधार पर कर लिया जाएगा। ये भी सक्सेस नहीं हो पाई, क्योंकि देखिए मान लीजिए किसी वर्ष बारिश ज़्यादा हो गई, फसल खराब हो गई, या फिर पानी बरसा ही नहीं, सूखे के कारण फसल खराब हो गई, आग लग गई और बहुत सारी दिक्कतें हो जाती है। तो उपज के आधार पर भी जो टैक्स था वो सक्सेस नहीं कर पाया, क्योंकि उसमें भी बहुत सारी दिक्कतें हो जाती थी। फिर इन सब में अगला आया आईने दहसाला। दस वर्षों के औसत उपज के आधार पर कर लिया जाता था। इस व्यवस्था को लाने का श्रेय टोडरमल को दिया जाता है। अब आईने दहसाला को समझिए कि देखिए दस साल में आपके खेत में जितना अनाज होगा उसी के एवरेज निकाल के, उसी का औसत निकाल के आपसे टैक्स लिया जाएगा। क्योंकि देखिए ना ही हर साल आपका खेत में सूखा पड़ेगा, ना ही हर साल जलेगा, या फिर ना ही हर साल पानी बरसेगा। तो दस साल का एवरेज निकाल कर उससे टैक्स लिया जाता था। ये था आईने दहसाला और इसको टोडरमल ने लाया था। तो पूछा जाए कि टोडरमल ने कौन सी व्यवस्था लाई या फिर आईने दहसाला किसने लाई, तो वो टोडरमल ने लाई। भू राजस्व को खराज भी कहते हैं। तो अगर मान लीजिए आपसे कहीं भू राजस्व नहीं मिला, आपकी मुलाकात खराज से हो गई, तो खराज का अर्थ भी भू राजस्व ही होता है, ठीक है। अब आगे देखते हैं। उपज के आधार पर चार प्रकार की भूमि होती थी। देखिए वो तो टैक्स था कि टैक्स कितने आधार पर लिए जाएँगे, लेकिन ये उपज के आधार पर भूमि जो थी वो चार प्रकार की होती थी। पहला पोजल भूमि, जहाँ पे प्रतिवर्ष खेती होती थी, क्योंकि अच्छे से सिंचाई के साधन उपलब्ध थे, ठीक है, तो वो पो, पोजल भूमि होती थी। फिर अगला है परती भूमि, एक वर्ष के अंतराल पर जहाँ पर खेती होती थी उसको परती भूमि बोलते थे। फिर है चाचर भूमि, चार वर्ष के अंतराल पर खेती होती। देखिए चाचर चार है ना, तो चाचर भूमि किसे कहते थे, जो जहाँ पे चार वर्ष के अंतराल पर खेती होती थी। फिर अगला है बंजर भूमि, यहाँ खेती ही नहीं होती थी, क्योंकि देखिए अब जब बंजर ही है तो वहाँ पर खेती वैसे भी नहीं होगी, है ना।
फिर उसके बाद है शासक के अधीन चार प्रकार की भूमि रहती थी। यानी कुछ भूमि ऐसी, मतलब देखिए वैसे तो सभी जो भूमि थी पूरे राज्य पर शासक का ही अधिकार था, लेकिन उन भूमि को भी चार भागों में बांट दिया गया था जो शासक के अधीन थी। पहली खालसा भूमि यानी कि सरकारी भूमि, उस पर राजा चाहे जो भी करे, मतलब जैसे कि आ, कोई अनाथ आश्रम खोल दिया, कोई मंदिर या मस्जिद बना दी, या फिर कुछ भी जिस पे सरकार का पूरी तरीके से नियंत्रण हो, चाहे जो भी उस भूमि के साथ करे, वो खालसा भूमि यानी कि सरकारी भूमि हुआ करती थी। फिर है जागी भूमि, मनसबदार को दी गई भूमि, यानी कि जो मनसबदार होते थे उनको जो भूमि दी गई होती थी उसको जागी भूमि कहते थे। मनसबदार के बारे में हम अभी पढ़ने वाले हैं, ठीक है। फिर उसके बाद है पैबाकी भूमि, यह सरकार के अधीन रहती थी, इसके द्वारा जागीरदारों को घाटे की पूर्ति की जाती थी। देखिए जो मनसबदार हुआ करते थे उनको भूमि जो दी जाती थी, भाई मान लीजिए कि उनका टैक्स उतना नहीं वसूला गया है जिनका जितना उनको चाहिए होता था, तो उनको एक्स्ट्रा जो उनकी घाटा हुआ है उनको पूरी करने के लिए पैबाक की भूमि हुआ करती थी। फिर अगला है मददमाश भूमि, यह दान में दी गई भूमि होती थी। अब पढ़ते हैं मनसबदारी व्यवस्था, है ना। यह अकबर के सैन्य प्रशासनिक व्यवस्था थी, यानी जो मनसबदारी थी वो सैन्य व्यवस्था थी। मनसबदार को पैदल सैनिक और घोड़े रखने होते थे, जिसके बदले अकबर मनसबदारों को वेतन देता था। पैदल सैनिकों का प्रतिमाह तीन रुपये तथा घुड़सवार सैनिकों का वेतन बीस रुपये हुआ करता था। युद्ध के समय सभी मनसबदार अपनी सेना को लेकर आते थे। मनसबदार तीन श्रेणी के होते थे, जिनमें प्रथम श्रेणी में बारह हजार सैनिक, द्वितीय श्रेणी में सात हजार सैनिक और तृतीय श्रेणी श्रेणी में दस से बीस सैनिक हुआ करते थे। सबसे ज़्यादा मनसबदार औरंगजेब के दरबार में हुआ करते थे। अब मनसबदारी व्यवस्था को आप आसान भाषा में समझिए कि देखिए, अगर मान लीजिए हमारे पास एक लाख सेना है, तो या फिर अकबर को हम मान लेते हैं कि मान लीजिए अकबर के पास एक लाख सेना है। अब अकबर की जिम्मेदारी होगी कि वो उन हर एक लाख सैनिक को पूरा ध्यान रखे, भोजन पानी की व्यवस्था करे, उनको खर्चे दे। तो एक लाख सैनिकों का ध्यान रखना बहुत बड़ी बात हो जाएगी। तो अकबर ने मनसबदारी व्यवस्था शुरू की।
मनसबदारी व्यवस्था में का, क्या होता था कि जैसे यहाँ पे प्रथम श्रेणी में बारह हज़ार सैनिक है तो जो मनसबदार होता था उसको बारह हज़ार बारह हज़ार वाला मनसबदार बोला जाता था। यानी कि उस मनसबदार के पास बारह हज़ार सैनिक हुआ करते थे और उन सैनिकों में घुड़सवार और पैदल सैनिक दोनों होते थे। तो अभी मान लीजिए कि बारह हज़ार सैनिकों को कुछ भी देना है तो अकबर उन बारह हज़ार सैनिकों से बात ही नहीं करता था, बल्कि जो बारह हज़ार वाला मनसबदार हुआ करता था, उस एक मनसबदार से वो डील कर लेते थे, फिर वो एक मनसबदार अपने सभी सैनिकों से सारी चीज़ें डिस्कस कर लेता था। इसी तरीके से अकबर को उन बारह सैनिकों से मुक्ति मिल गई, बल्कि एक मनसबदार से जो भी बात हुई वो अच्छे से कर लेंगे और अपनी बातें सैनिकों तक पहुँचा देंगे। तो ये बहुत ही अच्छी व्यवस्था थी, क्योंकि देखिए, अभी इतने सारे लोगों का ध्यान रखना कोई आसान बात नहीं है, क्योंकि उस समय तो डिजिटल इंडिया भी नहीं था, है ना? तो इसीलिए अगर अकबर को बहुत सारे लोगों से बात करनी होती, मान लीजिए पचास हज़ार सैनिकों की ज़रूरत होती थी तो वो पचास हज़ार वाले मनसबदार को बुला लेता था और उन्हें भेज देता था युद्ध करने के लिए। लेकिन यहाँ पे दिक्कत ये होती थी कि मान लीजिए अकबर ने द्वितीय श्रेणी के सात हज़ार सैनिकों के मनसबदार को भेजा। अभी दुश्मन सेना को ये बात पता है कि सात हज़ार वाला मनसबदार हमारे पास आ रहा है, तो दुश्मन अपनी सेना आठ हज़ार या दस हज़ार कर लेगा, तो इस हिसाब से अकबर की सेना हार जाएगी। इसीलिए अकबर ने सही सही डेटा किसी को नहीं बताया था। भले ही उसका नाम सात हज़ार वाला मनसबदार है, लेकिन कुछ नहीं कहा जा सकता है कि उसमें सात हज़ार सैनिक है या दस हज़ार सैनिक है। रियल डाटा केवल अकबर के पास हुआ करता था। तो ये देखा जाए तो अच्छी बात है है ना? नहीं तो दुश्मन का, दुश्मन को जब आपकी सारी बातें पता ही होगी तो आपके युद्ध में हारने के चांसेस ज़्यादा होंगे। इसीलिए अगर किसी का नाम प्रथम श्रेणी में या फिर सात हज़ार का मनसबदार बोला जाए तो ज़रूरी नहीं है कि उस पर, उसके पास केवल सात हज़ार ही सेना हो, कम भी हो सकती हैं, ज़्यादा भी हो सकती हैं। रियल डाटा केवल अकबर के पास हुआ करता था, ठीक है। और मनसबदार को अकबर एक भूमि दे देता था, जिसके बारे में अभी अभी हमने बात की, जागी भूमि। जागी भूमि कहने का मतलब है वो अकबर मनसबदार को एक एरिया दे देते थे। मान लीजिए कि उनका टोटल खर्चा, एक मनसबदार का टोटल खर्चा दस हज़ार आ रहा है, तो अकबर उस मनसबदार को एक ऐसा क्षेत्र दे देते थे जहाँ से बारह हज़ार के आसपास टैक्स इकट्ठा होता होगा। तो दस हज़ार जो टैक्स होता था, मतलब मनसबदार जो थे वही वो टैक्स कलेक्ट करते थे, दस हज़ार जो टैक्स होता था वो अपनी मनसबदारी पे खर्च करते थे, बाकी जो दो हज़ार टैक्स बचा वो मनसबदार का खर्चा हुआ करता था। इस तरीके से अकबर को टैक्स वसूलने की भी कोई दिक्कत नहीं है, सैनिकों का ध्यान रखने का भी कोई दिक्कत नहीं है, है ना।
तो अकबर ने मनसबदारी व्यवस्था इसीलिए चालू की। और अकबर का सबसे बेहतरीन मनसबदार मान सिंह हुआ करता था, जिसके नेतृत्व में अकबर ने बहुत सारे युद्ध जीते हैं। अकबर कहीं भी खुद युद्ध करने नहीं जाता था, बल्कि अपने मनसबदार को ही भेजता था। कहीं युद्ध जीता तो समझिए अकबर ने जीता, लेकिन मान लीजिए अगर कहीं अकबर के मनसबदार युद्ध हार गए तो उसमें अकबर को कुछ नहीं होता था, वो यही बोल दिया जाता था भैया कि वो मनसबदार हार गया। या फिर कोई राजा आके बताया कि आपके मनसबदार हमारे साथ ऐसा कर रहे हैं, या फिर अकबर की स्थिति है हारने वाली, तो वो बोल देता था कि ठीक है भैया हम अपने मनसबदार को संभाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, वो आपको परेशान नहीं करेगा, है ना। तो देखा जाए मनसबदारी व्यवस्था बहुत ही बेहतरीन थी। और सबसे ज़्यादा हिंदू मनसबदार की बात करें तो वो औरंगजेब के दरबार में थी, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। अब देखते हैं अकबर की राजपूत नीति। देखिए अकबर की राजपूती द, अब माफ़ कीजिएगा, अकबर की राजपूत नीति दमन एवं समझौते की नीति थी। यानी कि पहले उनको आसपास के एरिया को हरा देते थे अकबर और फिर बाद में उन्हीं से समझौता करके उनको अपना मनसबदार बना लेते थे। यानी पहले दमन, उसके बाद समझौता। अगर मान लीजिए कि कोई राजपूत है, उसको अकबर ने हरा दिया है, लेकिन उसके बावजूद अकबर उन्हें मारते नहीं थे, बल्कि बहुत ही प्यार से, बहुत ही सम्मान के साथ उन्हें अपने दरबार में लाते थे। उनको राजा ही बने देने रहते थे, बस उनको अपना मनसबदार बना लेते थे कि भैया आप राजा रहेंगे, लेकिन उसके साथ साथ हमारे मनसबदार रहेंगे। जब हमें आपकी ज़रूरत होगी तो फिर हम आपको बुलाएँगे और हम, आप हमारी तरफ से युद्ध करेंगे। आप अपने क्षेत्र से टैक्स वसूलिए, उसका जैसे वितरण करना है आप वितरण कीजिए, अकबर को उससे कुछ लेना देना नहीं होगा। आप बस अप, केवल आप अपना सिक्का नहीं चला सकते, ठीक है। और जब हमें आपकी ज़रूरत होगी तो आप हमारे साथ होंगे, आप अपनी सेना को हमारे साथ रखेंगे। तो ये अकबर की दमन एवं समझौते की नीति थी। यानी पहले शासक को हराया जाता था, फिर उससे समझौता करके उसे अपना मनसबदार बना लिया जाता था। राजपूत नीति के तहत अकबर राजपूत राजाओं को की सहानुभूति प्राप्त करना चाहता था। अब देखा जाए तो ये सहानुभूति ही है कि हरा दिया, लेकिन उसके बाद भी उचित सम्मान उनको दे रहा है, है ना। अकबर ने राजपूत राजाओं को जागीरदार तथा पैतृक जागीर पर शासन करने का अधिकार दिया, यानी कि समझिए उनको राजा बने रहने दिया। उनके राजा का पद भी नहीं, पद भी बना रहा, किंतु उन्हें स्वयं के सिक्के चलाने का अधिकार छीन लिया और उसके क्षेत्र पर मुगल शाही सिक्का प्रचलन में आ गया। क्योंकि देखिए आज भी जो सिक्का है या फिर मुद्रा वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर अंदर आती है। जब नोटबंदी हुई थी उस समय कोई भी राज्य ऐसा नहीं था जो ये मना कर दे कि नहीं हम नोटबंदी नहीं मानेंगे।
क्योंकि जो मुद्रा होता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आती है। उसी तरीके से अकबर का भी जो मुद्रा था वो अकबर ही चला रहा था, यानी मेन सेंटर पे। बाकी और सारे कार्य राजा अपने हिसाब से कर रहे थे। तो ये थी अकबर की राजपूत नीति। तो अब अगले वीडियो में हम अकबर के सैन्य अभियान के बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है? तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.